मैं हूँ प्रगति और आप देख रहे हैं खबर हटा की। नोहटा पुलिस ने पकड़ी 800 पेटी अवैध शराब सहित ट्रक एवं आरोपी को किया जब्त। दमोह जिले के नोहटा पुलिस को मिली बड़ी सफलता। नोहटा थाना पुलिस ने पकड़ी करीब 800 पेटी अवैध शराब। दमोह पुलिस अधीक्षक ने बताया कि बैतूल से दमोह ले जाई जा रही थी शराब। शराब की कीमत करीब पाँच लाख बताई जा रही है। इसी दौरान नोहटा थाना में कार्रवाई की गई है। जानकारी अनुसार नोहटा पुलिस को सूचना प्राप्त हुई थी कि ट्रक में अवैध शराब ले जाई जा रही है। सूचना के आधार पर नोहटा पुलिस ने 17 मील पर चेकिंग लगाई। चेकिंग के दौरान आरोपी पुलिस को देख ट्रक को तेजी से भगाने लगा, जिसके बाद नोहटा पुलिस द्वारा ट्रक का पीछा कर ट्रक पकड़ा गया, जिसमें तलाशी करने पर ट्रक में पीछे कुछ गेहूँ की बोरियाँ रखी हुई थी। गेहूँ की बोरियाँ नीचे उतारने पर अंदर ट्रक से करीब 780 पेटी शराब पाई गई है, जिसे जब्त कर कार्रवाई की जा रही है। ट्रक चालक ही ट्रक का मालिक बताया गया है, जो कि बैतूल से दमोह में शराब बिक्री करने हेतु आया था। शराब सहित ट्रक को जब्त किया गया है एवं आरोपी पकड़ा गया है। अभिषेक खरे की रिपोर्ट।
आया है एक ट्रक पकड़ा गया काफी शराब उस पर लाखों की शराब बताई जा रही है। क्या पूरा मामला?
आ, आज प्रातः ही सूचना प्राप्त हुई थी नोहटा पुलिस को कि एक ट्रक जिसका नंबर है एम पी अट्ठाईस एच उन्नीस सौ पैंसठ इस ट्रक में बैतूल से शराब लाई जा रही है और यह सत्रह मील पर सूचना के आधार पर चेकिंग लगाई गई थी। नोहटा पुलिस चेकिंग कर रही थी। पुलिस को देख करके ट्रक ने स्पीड से भागा। परिणाम स्वरूप नोहटा कस्बे में इस ट्रक को पकड़ा गया और जब पकड़ करके देखा तो पीछे गेहूँ की बोरियाँ रखी थी। गेहूँ की बोरियों के अंदर जो है शराब की पेटियाँ थी। अभी शराब की पेटियों की गिनती हुई करीब करीब जो है 800 जो है शराब की पेटियाँ हैं, जिसकी कीमत है करीब 50 लाख। ड्राइवर जो है मतीन खान है, जो परासिया का रहने वाला है, उसी खुद का ट्रक है, खुद गाड़ी चला रहा था। और जब उससे प्रारंभिक पूछताछ की गई तो ये पाया गया कि बैतूल ज़िले में शाहपुर कस्बे से वहाँ से यह जो है शराब भर कर लाया था और वहाँ का जो गद्दीदार है जितेंद्र सिंह, उसने शराब भरवाई थी। और वहाँ पर जो भायल ग्रुप है जिसका वो ठेका है आ, उसकी जो है वो शराब है। तो अभी तक जो इस प्रकरण में शराब जब्त हुई है, गाड़ी जब्त हुई है और एक ड्राइवर जो है मतीन खान, उसकी गिरफ्तारी हुई है, गिरफ्तारी कर रहे हैं और प्रकरण में विवेचना की जा रही है। जो भी इसमें दोषी होंगे, अवैध परिवहन में बिकवाने वाले, करने वाले, उनके विरुद्ध जो है विधि संगत कार्रवाई होगी। थाना नोहटा में धारा चौंतीस दो आबकारी अधिनियम के तहत प्रकरण पंजीबद्ध करके विवेचना की जा रही है।
सर किसके यहाँ आ रही थी ये? कहाँ ले जा रहे?
ये दमोह आ रही थी, ड्राइवर के अनुसार ये दमोह लाना था। बोले जिस व्यक्ति की शराब है वो उसने कहा कि दमोह जाके फ़ोन कर देंगे, तो दमोह लाई जा रही थी। दमोह जिले में विभिन्न स्थानों पर खपाने के लाई जा रही थी।
कौन सी शराब है?
आ, इसमें अभी जो है देसी भी हैं और कुछ शायद विदेशी भी उसमें मिक्स है। करीब करीब जो 800 पेटियां हैं कुछ विदेशी मिक्स भी है और देसी भी ज़्यादातर पेटियां जो है देसी शराब की है। कीमत इसकी करीब पचास लाख है।